प्रिय विद्यार्थियों, कक्षा 8वीं विज्ञान अध्याय 13 ध्वनि के प्रश्नोत्तर बता रहा हूं मैं। और इस समय आप ये वीडियो देख रहे हैं Student Portal YouTube channel पर। प्रश्न नंबर 1 है, सही उत्तर चुनिए। ध्वनि संचरित हो सकती है केवल वायु या गैसों में, केवल ठोसों में, केवल द्रवों में, ठोसों, द्रवों तथा गैसों में। तो इसका सही उत्तर है ठोसों, द्रवों तथा गैसों में। प्रश्न नंबर 2, निम्न में से किस वाक ध्वनि की आवृत्ति न्यूनतम होने की संभावना है? ये वाक ध्वनि क्या होती है? जो हमारे गले में कंठ होता है, कंठ जहाँ पर एक थोड़ी सी ऐसी ठोनी टाइप रहती है, उसको बोलते हैं अपन, वहाँ से निकलने वाली ध्वनि को वाक ध्वनि बोलते हैं। तो उसकी आवृत्ति न्यूनतम होने की संभावना है क छोटी लड़की की, ख छोटे लड़के की, ग पुरुष की, घ महिला की। सही उत्तर है ख छोटे लड़के की। प्रश्न नंबर 3 है, निम्नलिखित कथनों में सही कथन के सामने टी मतलब ट्रू तथा गलत कथन के सामने एफ मतलब फॉल्स निशान लगाइए। पहला है, ध्वनि निर्वात में संचरित नहीं हो सकती। तो देखना है ये ट्रू है कि फॉल्स है। ये ट्रू है, क्योंकि ध्वनि को संचरण के लिए या एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है और निर्वात माध्यम नहीं है। ख है, किसी कंपित वस्तु के प्रति सेकंड होने वाले दोलनों की संख्या को इसका आवर्तकाल कहते हैं। तो ये ट्रू है कि फॉल्स? ये फॉल्स है, क्योंकि किसी कंपित वस्तु के प्रति सेकंड होने वाले दोलनों की संख्या को उसकी आवृत्ति बोलते हैं, आवर्तकाल नहीं। ग है, यदि कंपन का आयाम अधिक है तो ध्वनि मंद होती है। तो ये फॉल्स है, कंपन का आयाम अगर ज़्यादा होगा तो ध्वनि तेज होगी, या मंद होने के लिए कंपन का आयाम कम होना चाहिए। घ, मानव कानों के लिए श्रव्यता का परास मतलब रेंज 20 हर्ट्ज, ये हर्ट्ज जो है ध्वनि को नापने की इकाई है, 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज है। तो ये सही है। मानव कानों के लिए सुनने की जो परास होती है, ध्वनि की मान रहता है, वो 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक रहता है। अंग है, कंपन की आवृत्ति जितनी कम होगी तारत्व उतना ही अधिक होगा।
गलत है। तारत्व को अधिक होने के लिए आवृत्ति का मान ज़्यादा होना चाहिए। च, अवांछित या अप्रिय ध्वनि को संगीत कहते हैं। तो इसको संगीत नहीं कहते हैं, इसको बोलते हैं शोर। तो यहाँ पर ये गलत है, फॉल्स है। छ है, ध्वनि प्रदूषण आंशिक श्रवण अशक्तता उत्पन्न कर सकता है। तो ये सत्य है, क्योंकि तेज आवाज हमेशा जो है वो कानों को नुकसान पहुंचाती है। प्रश्न नंबर 4, उचित शब्दों द्वारा रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। क, किसी वस्तु द्वारा एक दोलन को पूरा करने में लिया गया समय को कहते हैं आवर्तकाल कहते हैं। एक दोलन को पूरा करने में लगे समय को आवर्तकाल भी बोलते हैं और दोलन काल भी बोलते हैं, क्योंकि एक दोलन में पूर्ण किया गया समय होता है। ख, प्रबलता कंपन के आयाम से निर्धारित की जाती है। मतलब आयाम, यदि कंपन का आयाम ज़्यादा होगा तो प्रबलता ज़्यादा होती है, आयाम कम होगा तो प्रबलता कम होती है। ग, आवृत्ति का मात्रक, ये अभी अपनों ने देखा था, हर्ट्ज होता है। घ, अवांछित ध्वनि को, ये भी देखा था हमने, शोर कहते हैं, और वांछित जो ध्वनि रहती है उसको बोलते हैं हम संगीत। ग है, ध्वनि की तीक्ष्णता कंपनों की आवृत्ति से निर्धारित होती है। ध्वनि की तीक्ष्णता या तारत्व जो है वो कंपनों की आवृत्ति से निर्धारित होती है। प्रश्न नंबर 5, एक दोलन या दोलक 4 सेकंड में 40 बार दोलन करता है, इसका आवर्तकाल तथा आवृत्ति ज्ञात कीजिए। तो हम इसकी गणना करते हैं। पहले करते हैं आवर्तकाल की गणना। तो यहाँ पर देखें 4 सेकंड में 40 बार दोलन कर रहा है, तो हमने यहाँ लिखा चूंकि 40 दोलन पूर्ण करने में लगा समय, ये 40 दोलन पूर्ण करने में लगा समय 4 सेकंड बराबर 4 सेकंड, इसलिए एक दोलन पूर्ण करने में लगा समय। अब ये क्यों निकाल रहे हैं हम? क्योंकि आवर्तकाल निकालना है। मतलब आवर्तकाल क्या होता है? आवर्तकाल दोलन काल होता है, और दोलन काल होता है एक दोलन पूर्ण करने में लगा समय। तो यहाँ हमने करा एक दोलन पूर्ण करने में लगा समय बराबर 4 सेकंड बटे 40 दोलन। तो 4 बटे 40 क्या हो गया, ये सेकंड हो गया। 4 बटे 40, ये 4 में ये 40 का भाग दिया, तो 4 एकम 4 और 4 धम 40, तो ये हो गया 1 बटे 10 सेकंड। अब 1 में 10 का भाग देंगे तो क्या आ जाएगा, 0.1 सेकंड। तो ये आया एक दोलन पूर्ण करने में लगा समय। लिखा हमने अतः दोलक का आवर्तकाल, क्योंकि आवर्तकाल एक दोलन पूर्ण करने में लगा समय होता है, तो आवर्तकाल बराबर हो गया 0.1 सेकंड।
आवृत्ति की गणना करें। चूंकि 4 सेकंड में 40 बार दोलन करता है, तो यहाँ लिखें 4 सेकंड में होने वाले दोलनों की संख्या बराबर 40, इसलिए 1 सेकंड में होने वाले दोलनों की संख्या, यही वाली बात है कि ये क्यों निकाल रहे हैं। आवृत्ति क्या होती है कि 1 सेकंड में कोई वस्तु कितने बार दोलन करती है या कितनी बार कंपन करती है, उसको बोलते हैं उसकी आवृत्ति। तो इसलिए 1 सेकंड में होने वाले दोलनों की संख्या बराबर 40 और ये 4 जो है बटे में चले जाएगा, 40/4, तो 4 एकम 4, 4 धाम 40, तो ये आ गया 10 दोलन। तो 1 सेकंड में होने वाले दोलनों की संख्या का क्या आ गई, 10 आ गई। तो यही दोलक की क्या होगी, आवृत्ति होगी। प्रश्न नंबर 6, एक मच्छर अपने पंखों को 500 कंपन प्रति सेकंड की औसत दर से कंपित करके ध्वनि उत्पन्न करता है। कंपन का आवर्तकाल कितना है? देखो, 1 सेकंड में जितने कंपन करते हैं उसको बोलते हैं आवृत्ति। तो यहाँ 500 कंपन 1 सेकंड में कर रहे हैं, मतलब इसकी आवृत्ति क्या हो गई, 500 हो गई। पर हमको क्या निकालना है, आवर्तकाल निकालना है। यहाँ लिखा है एक कंपन करने में लगे समय को कंपन का आवर्तकाल कहते हैं। आवर्तकाल निकालना है तो आवर्तकाल होता क्या है, एक कंपन करने में लगे समय को कंपन का आवर्तकाल कहते हैं। यहाँ 500 कंपन करने में 1 सेकंड लग रहा है, तो हम चूंकि रीति से कर रहे हैं, चूंकि 500 कंपन करने में समय लगता है बराबर 1 सेकंड, इसलिए एक कंपन करने में लगा समय बराबर 1 और ये 500 चले गया बटे में, 1/500 सेकंड बराबर। अब देखो 1 में 500 का भाग देंगे तो क्या होगा, भाग नहीं जा रहा, भाग नहीं जाता, भाग के शून्य, 10 में लगाया, फिर शून्य लगाई, फिर क्या हुआ, फिर भाग नहीं जाता, भाग के शून्य। तो यहाँ पर एक में कब तक भाग देंगे अपन, देखो जब तक 1000 नहीं आ जाए, क्योंकि 100 आएगा तो भाग नहीं जाएगा। 1000 में कितनी शून्य लगती है, 3 शून्य लगती है, तो 3 शून्य इधर लगेगी, 3 शून्य दशमलव के बाद भी लगेगी। अब 1000 आ जाएगा तो 500 में 1000 में 500 का भाग देंगे तो 2 बार जाएगा, तो ये आ जाएगा 0.0002 सेकंड। ये एक कंपन करने में लगा समय है और उसी को हम बोलते हैं आवर्तकाल। अतः कंपन का आवर्तकाल क्या हो गया, सॉरी, अच्छा ये मच्छर अपने पंखों को है ना, तो ये पंखे का आवर्तकाल है ना, मच्छर के पंखे का आवर्तकाल क्या हो गया, ये 0.0002 सेकंड है ना, ये आवर्तकाल ज्ञात हो गया। प्रश्न नंबर 7, निम्न वाद्य यंत्रों में उस भाग को पहचानिए जो ध्वनि उत्पन्न करने के लिए कंपित होता है। तो यहाँ 3 चीजें दे रखी है, ढोलक, सितार, बांसुरी। तो इनमें उस भाग को बताना है हमको जो ध्वनि उत्पन्न करने के लिए कंपित होता है।
तो देखो, ढोलक जो है उसको बजाते हैं तो जो वो साइड में जो चमड़ा चढ़ा होता है वो तानी झिल्ली होती है, तनी हुई झिल्ली होती है, उसको कसा हुआ रहता है, उसको बजाते हैं तो ध्वनि उत्पन्न होती है, उसको बोलते हैं तानी झिल्ली। सितार में जो है वो तार को उंगलियों की सहायता से चलाते हैं तब ध्वनि उत्पन्न होती है। और बांसुरी में क्या होता है, बांसुरी में फूंक मारते हैं, मतलब वहां पर वायु स्तंभ रहता है जिससे ध्वनि उत्पन्न होती है। प्रश्न नंबर 8, शोर तथा संगीत में क्या अंतर है? क्या कभी संगीत शोर बन सकता है? देखो, अप्रिय तथा अवांछित ध्वनि को शोर कहते हैं, तो यह शोर की परिभाषा हो गई। जबकि सुस्वर तथा कर्णप्रिय, जो कानों को प्रिय लगे, उस ध्वनि को बोलते हैं संगीत, तो ये संगीत की परिभाषा हो गई। क्या कभी संगीत शोर बन सकता है? तो हाँ, जब संगीत की प्रबलता अधिक हो तो वह अप्रिय लगने लगता है। मान लो कोई लाउड स्पीकर में कोई गाना बज रहा है और वो बहुत तेज आवाज़ में बज रहा हो, कम आवाज़ में बज रहा तो अच्छा लगता है, तेज आवाज़ में बज रहा हो तो वो कानों को नुकसान देता है, क्योंकि वो कर्णप्रिय नहीं होता, वो सुस्वर तो हो ही नहीं सकता। तो जब संगीत की प्रबलता मतलब आवाज़ अधिक हो तो वह अप्रिय लगने लगता है तथा सुस्वर तथा कर्णप्रिय नहीं रहता, ऐसा संगीत शोर बन जाता है। अब यहाँ संगीत के बजाय आवाज़ भी हो सकती है कि आवाज़ जो है वो शोर कैसे बनता है ना, तो ये वही है। प्रश्न नंबर 9, अपने वातावरण में ध्वनि प्रदूषण के स्रोतों की सूची बनाइए। वातावरण मतलब हम अपने आसपास में दैनिक जीवन में जो देखते हैं, तो ऐसे कौन से साधन या स्रोत हैं जिससे ध्वनि प्रदूषण होता है? तो पहला है वाहन एवं उनके तेज हॉर्न। अब जो वाहन तेज बड़े बड़े वाहन रहते हैं उनके आवाज़ ज़्यादा होती है, क्योंकि उनका जो उनमें वजन रहता है तो इंजन को ज़्यादा ताकत लगती है, तो वो शोर ज़्यादा करते हैं। तो वाहन और उनके तेज हॉर्न। दूसरा है लाउड स्पीकर। अब लाउड स्पीकर शब्द से ही बना है, लाउड मतलब जोर से, स्पीकर मतलब बोलने वाला, तो ये प्रदूषण उत्पन्न करता है। नंबर 3 जो है रेसिंग बाइक। रेसिंग बाइक जो रहती है वो तेज आवाज़ करती है। नंबर 4, बड़े पटाखों का फटना। छोटे पटाखे तो चल जाते हैं, उससे इतना नहीं, बड़े पटाखों का फटना जो है उनसे ध्वनि प्रदूषण होता है। नंबर 5, ऊंची आवाज़ में चलने वाले टीवी एवं रेडियो। मोबाइल भी है यहाँ पे, ऊंची आवाज़ में अगर चलते हैं तो वो ध्वनि प्रदूषण उत्पन्न करते हैं। प्रश्न नंबर 10, वर्णन कीजिए कि ध्वनि प्रदूषण मानव के लिए किस प्रकार से हानिकारक है।
उत्तर है, हमारे चारों ओर के वातावरण में अत्यधिक शोर की उपस्थिति अनेक स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं को जन्म दे सकती है। अनिद्रा मतलब नींद न आना, अति तनाव, अति मतलब हाई, तनाव मतलब ये रक्तचाप मतलब प्रेशर, तो अति तनाव या उच्च रक्तचाप मतलब हाई ब्लड प्रेशर, चिंता तथा अन्य बहुत से स्वास्थ्य संबंधी विकार ध्वनि प्रदूषण से उत्पन्न हो सकते हैं। लगातार प्रबल ध्वनि के प्रभाव में रहने वाले व्यक्ति की सुनने की क्षमता अस्थायी या स्थायी रूप से कम हो जाती है। प्रश्न नंबर 11, आपके माता पिता एक मकान खरीदना चाहते हैं। उन्हें एक मकान सड़क के किनारे पर तथा दूसरा सड़क से 3 गली छोड़कर देने का प्रस्ताव किया गया है। आप अपने माता पिता को कौन सा मकान खरीदने का सुझाव देंगे? अपने उत्तर की व्याख्या कीजिए। देखो, सड़क के किनारे वाहनों के कारण ध्वनि प्रदूषण एवं वायु प्रदूषण बहुत अधिक होता है तथा सांस लेने के लिए शुद्ध ऑक्सीजन की कमी रहती है। प्रदूषण है तो ऑक्सीजन की कमी या सांस लेने के लिए शुद्ध ऑक्सीजन नहीं मिलती। इन सभी परेशानियों से बचने के लिए मैं अपने माता पिता को सड़क से 3 गली छोड़कर स्थित मकान को खरीदने का सुझाव दूंगा। प्रश्न नंबर 12, मानव वाक यंत्र का चित्र बनाइए तथा इसके कार्य की अपने शब्दों में व्याख्या कीजिए। ये मानव का वाक यंत्र है। ये जैसे अपना मुंह है, ये नाक है और ये दाढ़ी है और इसके नीचे की तरफ यहाँ पर एक घुटनी टाइप निकलती है, इसको बोलते हैं वाक यंत्र। और इसके क्या कार्य होते हैं? मानव में ध्वनि वाक यंत्र का या ध्वनि वाक यंत्र या कंठ, इसको कंठ बोलते हैं, से उत्पन्न होती है। मतलब ये ध्वनि कहाँ से उत्पन्न होती है? वाक यंत्र या कंठ से उत्पन्न होती है। दूसरा है, वाक तंतुओं से जुड़ी हुई मांसपेशियां तंतुओं को तना हुआ या ढीला कर सकती है। ये इसके कार्य है। प्रश्न नंबर 13, आकाश में तड़ित मतलब जो बिजली चमकती है उसको बोले तड़ित तथा मेघ गर्जन, बादलों की गर्जन की घटना एक समय पर तथा हमसे समान दूरी पर घटित होती है। हमें तड़ित पहले दिखाई देती है तथा मेघ गर्जन बाद में सुनाई देता है। क्या आप इसकी व्याख्या कर सकते हैं?
देखो, तड़ित जो होता है मतलब बिजली मतलब प्रकाश, तो तड़ित अर्थात प्रकाश की चाल 3 लाख किलोमीटर प्रति सेकंड होती है। मतलब ये प्रकाश जो होता है वो एक सेकंड में कितनी दूरी तय करता है? 3 लाख किलोमीटर। सबसे ज़्यादा जो स्पीड होती है, चाल होती है, प्रकाश की होती है। जबकि मेघ गर्जन, मेघ गर्जन क्या होती है? ध्वनि होती है। तो मेघ गर्जन अर्थात ध्वनि की चाल कितनी होती है? 332 मीटर प्रति सेकंड। तो यहाँ एक सेकंड में ध्वनि 332 मीटर चलती है, जबकि प्रकाश एक सेकंड में 3 लाख किलोमीटर चलता है। तो इस कारण हमें तड़ित पहले दिखाई देती है क्योंकि उसकी चाल ज़्यादा है, तथा मेघ गर्जन बाद में सुनाई देती है क्योंकि उसकी चाल बहुत कम है। तो आपने देखा ये कक्षा 8वीं का विज्ञान अध्याय 13 ध्वनि के प्रश्नों के उत्तर। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।